Hello and welcome to Testbook Super Coaching. SSC CHSL Combined Higher Secondary 10 plus 2 level examination 2022 का नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है। बहुत सारे सरप्राइजेस जो है वो हमें इस नोटिफिकेशन में देखने को मिले हैं। एग्जाम पैटर्न या यूं कहें कि सिलेक्शन प्रोसेस में बदलाव हुआ है। टीयर टू में बदलाव किया गया है। टीयर टू जो है वो अब आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। पहले डिस्क्रिप्टिव टाइप होता था और स्किल टेस्ट होता था। डिस्क्रिप्टिव टाइप जो है उसको खत्म कर दिया गया है, टीयर वन को क्वालिफाइंग कर दिया गया है। बहुत सारे बदलाव हुए हैं जो हमने बहुत सारी कई सारे वीडियोस में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। लेकिन अब हम बात करने वाले हैं अप्लाई करने की, क्योंकि रजिस्ट्रेशन जो है वो भी स्टार्ट हो गई है। तो आपको अप्लाई कैसे करना है वो भी यहां पर हम डिस्कस करेंगे। तो अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस जो है वो यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जो देखना शुरू कर चुके हैं, शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों तक, ताकि वो भी जो इस वीडियो को देख सकें और उनको भी अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस पता हो, क्योंकि जब वो अप्लाई करने जाए तो उनसे कोई गलती ना हो, क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेशन SSC में रिजेक्ट हो जाते हैं छोटी सी गलती फॉर्म फिलअप में करने की वजह से। तो कोई भी गलती आपको नहीं करनी है, इसीलिए वीडियो जरूर देखें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है ssc.nic.in। इस वेबसाइट पर आपको विजिट करना होगा अप्लाई करने के लिए। जब आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो इसका पेज आपको कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। 6 दिसंबर का नोटिस आपको दिख रहा होगा, ये देखिए जहां पर नोटिफिकेशन आया है। अब आपको क्या करना है, अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर हैं तो आप यहां पर यूजर नेम और पासवर्ड डालिए, सिक्योरिटी कोड डालिए और लॉगिन कर लीजिए। लेकिन अगर आप नए यूजर हैं, आप ऑलरेडी रजिस्टर नहीं है, तो आपको क्या करना है, ये ऑप्शन आ रहा है न्यू यूजर रजिस्टर नाउ। तो न्यू यूजर रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। न्यू यूजर रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हुआ। यहां पर सबसे पहले बेसिक डिटेल्स आपको डालनी है। डू यू हैव आधार, क्या आपके पास आधार कार्ड है? यस या नो में आंसर कीजिए। अगर आपके पास आधार है तो यस कर दीजिए, वरना नो कर दीजिए। अगर आधार यस करते हैं आप तो आधार का नंबर जो है वो यहां पर आपको बताना है और उसको वेरीफाई करना। अगर आपके पास आधार नहीं है तो कोई दूसरी आईडी बताइए, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस है या कोई आईडी है, उसका जो है डिटेल्स यहां पर आपको देनी होगी, आईडी नंबर। फिर अपना नाम यहां पर आपको डालना है और उसको कंफर्म करना है। Name should be same as mentioned in matriculation, आपका नाम वही होना चाहिए जो आपके दसवीं के सर्टिफिकेट में दिया हुआ है। और नाम से पहले आपको श्री, मिस्टर, मिसेज, मिस कुछ भी नहीं लगाना है।
ठीक है। Have you ever change name, क्या आपने अपना नाम कभी बदला है? अगर बदला है तो यस कीजिए, वरना नो कर दीजिए। यस करते हैं तो बदला हुआ नाम यहां पर बताइए, अपने फादर का नाम यहां पर बताइए, उसको वेरीफाई कीजिए। अपनी मदर का नाम बताइए, उसको वेरीफाई कीजिए। आपके फादर और मदर के नाम से पहले कोई भी आपको जो है मिस्टर, मिसेज, मिस कुछ भी नहीं लगाना है और फादर और मदर का नाम भी वही होना चाहिए जो मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट में दिया है। ठीक है। डेट ऑफ बर्थ बताइए, डेट मंथ और ईयर के फॉर्मेट में दसवीं के सर्टिफिकेट से डेट ऑफ बर्थ मैच होनी चाहिए, यानी मोस्टली जो जानकारी है वो आपके दसवीं के सर्टिफिकेट से मैच होना जरूरी है। ठीक है, वेरीफाई कीजिए। मैट्रिकुलेशन दसवीं के एग्जाम डिटेल्स दीजिए, किस बोर्ड से दसवीं पास किया आपने, आपके दसवीं का रोल नंबर क्या था और किस साल पास किया वो बताइए। अपना जेंडर आपको बताना है, उसको वेरीफाई करना है। लेवल ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बताइए, अपना मोबाइल नंबर डालिए, वेरीफाई कीजिए। ईमेल आईडी डालिए, वेरीफाई कीजिए। फिर अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिए, किस स्टेट से आप आते हैं। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालते समय बहुत ही सावधानी रखिएगा। फ्यूचर में आपसे जितना भी कम्युनिकेशन होगा, जो भी कम्युनिकेशन होगा वो इसी मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पर होगा, तो इसमें कोई गलती मत कीजिएगा। इसको सेव कर दीजिए, गलती लग रही है तो रिसेट कर दीजिए, सेव करके आगे बढ़िए। एडिशनल डिटेल्स आपको यहाँ पर डालनी है। अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कीजिए, किस कैटेगरी से आते हैं, general, EWS, OBC, ST, SC, जिस कैटेगरी से आते हैं वो बताइए, उसको वेरीफाई कीजिए। अपनी नेशनलिटी बताइए, आइडेंटिफिकेशन मार्क अपना कोई बताइए, जैसे कि मैं लिखता हूँ इंजरी मार्क ऑन फोरहेड, माथे पर चोट का निशान, आपका कोई भी बर्न मार्क, मोल मार्क हो बता दीजिए आप। कि आप ऐसे पर्सन जिनको बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, यस या नो में आंसर कीजिए। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नंबर बताइए, परमानेंट एड्रेस बताइए, अपना स्टेट सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट बताइए, पिन कोड डालिए, प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस अगर सेम है तो यस कर दीजिए, वरना नो कर दीजिए। यस करते हैं तो दोनों एड्रेस आपके एक जैसे फिल हो जाएंगे, नो करते हैं तो दोनों एड्रेस आपको अलग से फिल करने होंगे मैनुअली। उसके बाद देखिए यहाँ पर सारी डिटेल्स आपकी फिल हो गई एड्रेस की। Contact details for other nationals, अगर आप दूसरे राष्ट्र से हैं तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे दीजिए। फिर अगर आपको कोई गलती लग रही है तो आप पीछे भी जा सकते हैं, प्रीवियस पे क्लिक कर दीजिए, वरना इसको फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए, रीसेट भी कर सकते हैं। तो सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करिए, आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, उसको डालिए यहाँ पर, ओटीपी को वेरीफाई कीजिए, पासवर्ड वगैरह रीसेट कर लीजिए। उसके बाद पासवर्ड वगैरह रीसेट करने के बाद आप फिर से जो है यहाँ पर होम पेज पर आ गए हैं। अब अपनी डिटेल्स डालिए, आपको एक यूजर नेम पासवर्ड मिल गया होगा, वो यूजर नेम पासवर्ड यहाँ पर डालिए, ये सिक्योरिटी कोड बॉक्स में डालिए और लॉगिन कर लीजिए। पासवर्ड अगर भूल गए, वैसे नहीं भूले होंगे क्योंकि अभी अभी अकाउंट बनाया है, अगर पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरवर्ड पासवर्ड कर लीजिए। अब लॉगिन कर लिया है, लॉगिन करने के बाद ये पेज ओपन हुआ है। सबसे ऊपर जो आपको देख रहा है लेटेस्ट नोटिफिकेशन का सेक्शन जो है, इसमें सबसे ऊपर आपको सीएचएसएल का नोटिफिकेशन दिख रहा है। इसमें जब आप नीचे आएंगे, पहले डेट्स देख, 6 दिसंबर से लेके जो है वो आप 4 जनवरी तक अप्लाई कर सकते हैं।
6 दिसंबर से 4 जनवरी तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, ये ऑप्शन आ रहा है अप्लाई वाला, ये देखिए लिखा हुआ है ना अप्लाई, इस ऑप्शन पर क्लिक करिए, यही ऑप्शन आपको अप्लाई वाले लिंक पर लेके जाएगा। अप्लाई पर क्लिक कीजिए, कुछ डिटेल्स आपकी ऑलरेडी फिल थी उनको रहने दीजिए। अब 15वें नंबर का ऑप्शन जो है वो सबसे पहले आपको फिल करना है, प्रेफरेंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर। आपको तीन प्रेफरेंस देनी है जहां पर आप एग्जाम देना चाहते हैं, तीन प्रेफरेंस। जैसे मैंने पहली प्रेफरेंस दी है आगरा, दूसरी दी है बरेली, तीसरी दी है गोरखपुर, क्योंकि ये तीनों जो एग्जाम सेंटर मेरे घर के पास हैं। तो इसी तरह आपको तीन प्रेफरेंस देनी है, बहुत सोच समझ के दीजिएगा, ऐसा नहीं हो आप घर से बहुत दूर दे दें तो फिर आपको आगे वहां तक पहुंचने में प्रॉब्लम हो, तो अपने तीन प्रेफरेंस यहाँ पर आपको देनी है। Medium of typing test, typing test आप किस मीडियम में देना चाहते हैं, हिंदी में या इंग्लिश में, वो आपको बताना है। दो ही लैंग्वेज आएंगी यहाँ पर, हिंदी या इंग्लिश। तो आप टाइपिंग टेस्ट जिस लैंग्वेज में देना चाहते हैं वो यहां पर ही बता दीजिए, हिंदी में टाइपिंग करनी है इंग्लिश में, वो यहां पर आप बता दीजिए, ठीक है। Whether 12th standard pass in science stream with mathematics as a subject from a recognized board for data entry operation in in office of CA and AG। अगर आप कैग के ऑफिस में डाटा एंट्री ऑपरेटर पर जाना चाहते हैं तो आपने बारहवीं जो है वो साइंस स्ट्रीम में पास किया और मैथ आपका एक सब्जेक्ट रहा हो तो इसको यस करिए, अगर नहीं किया तो नो कर दीजिए। आप एक्स सर्विसमैन हैं, यस या नो में आंसर कीजिए। यस करते हैं तो आपने आर्म फोर्सेस कब ज्वाइन करे थे वो बताइए, कब डिस्चार्ज हुए या डिस्चार्ज हो सकते हैं कब वो बताइए, कितने महीने की सर्विस है, लेंथ ऑफ सर्विस बताइए यहाँ पर। Have you already join, क्या आपने जो एक्स सर्विसमैन के रिजर्वेशन बेनिफिट्स होते हैं उनका लाभ लेते हुए यहाँ पर सिविल साइड पर कोई पोस्ट ज्वाइन करी है, यस या नो में आंसर कीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर यस या नो में आंसर कर दिया। फिर है date of joining civil post, अगर सिविल पोस्ट ज्वाइन करी तो उसकी डेट बताइए। Are you a person with benchmark disability, क्या आप ऐसे पर्सन हैं जिनको बेंचमार्क डिसेबिलिटी है जैसे कि blindness, both arms affected, BA और सेरेब्रल पाल्सी, तो यस या नो में आंसर कीजिए। कोई फिजिकल लिमिटेशन है, आपको लिखने वगैरह में दिक्कत होती है तो यस या नो में आंसर कीजिए। स्क्राइब चाहिए या नहीं चाहिए ये बताइए, स्क्राइब की सर्विस लेना चाहते हैं तो यस कर दीजिए, नहीं लेना चाहते हैं तो नो कर दीजिए, ठीक है। Will you make your own arrangement of scribe, scribe का अरेंजमेंट आप खुद करेंगे, यस या नो में आंसर कीजिए। If scribe is to be arrange by SSC then indicate the medium, अगर आप चाहते हैं कि आपके लिए स्क्राइब का अरेंजमेंट SSC करे तो मीडियम बताइए। फिर एज रिलैक्सेशन ले रहे हैं या नहीं वो आपको बताना है, ठीक है। <clears throat> अगर ले रहे हैं तो एज रिलैक्सेशन का कोड बताइए, हाईएस्ट एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बताइए अपनी, और details of qualifying educational qualification उसकी जानकारी दीजिए। क्वालिफाइंग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है उसकी स्टेटस बताइए, पास है या अपीयरिंग है, पासिंग ईयर बताइए, किस बोर्ड से पास किया, बोर्ड का नाम बताइए, रोल नंबर बताइए, कितने परसेंट थे या सीजीपीए क्या था वो आपको बताना है।
Do you want to make your personal information available for accessing job opportunity in term of D O P N T O N? Yes no में आंसर कीजिए। फिर आपका एड्रेस वगैरह ऑलरेडी फिल है जो यहाँ पर आ जाएगा। अब अपने फोटो और सिग्नेचर जो है वो आपको अपलोड करने हैं। फोटो सिग्नेचर जो है वो यहाँ पर आपको अपलोड करने हैं। फोटो सिग्नेचर की गाइडलाइंस बहुत अच्छे से फॉलो कीजिएगा, क्योंकि फोटो सिग्नेचर गलत होने की वजह से, खास करके फोटो गलत होने की वजह से बहुत से फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो जाते हैं। तो जो गाइडलाइंस है फोटो सिग्नेचर की उनको फॉलो कीजिए। फोटो आपकी 6 सितंबर 2022 या उसके बाद की होनी चाहिए, यहाँ पर यस कीजिए। फोटो पर डेट अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, अगर डेट है तो अभी कोई बात नहीं है। तो फोटो पर डेट होना बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है। तो अगर फोटो पर डेट नहीं है तो कोई इशू नहीं है, फोटो पर डेट है तो अभी कोई इशू नहीं है। ये चीज़ यहाँ पर बताई गई। सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं, ठीक है। तो ये फिर डिक्लेरेशन आ जाएगा। डिक्लेरेशन पे I agree पर टिक कर दीजिए। यहाँ पर डिक्लेरेशन आया है, I agree पर टिक कर दीजिए। सिक्योरिटी कोड बॉक्स में डालिए, प्रीव्यू पर क्लिक करिए, फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा। ये देखिए फॉर्म का प्रीव्यू आ गया, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, कुछ अगर आपको चेंजेस वगैरह हो देख लीजिए। फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, यहाँ पर आपको देखिए एडिट मॉडिफाई, कुछ मॉडिफाई करना है तो मॉडिफाई कर लीजिए, नहीं तो सबमिट पर क्लिक कर दीजिए। सबमिट पर क्लिक करते ही आपका फॉर्म तो सबमिट हो गया है। अब ऑप्शन आ रहा है application form is received, content not verified, do you want to proceed for payment. तो आप प्रिंट ले लीजिए और फिर पेमेंट पर प्रोसीड कर दीजिए। सौ रुपए का पेमेंट करना है, ऑनलाइन मोड से कर दीजिए या चालान से, जो भी करना हो। सबमिट पर क्लिक करिए। आप यहाँ पर अलग अलग तरीके से पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग, यूपीआई, जिससे चाहे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंप्लीट होते ही आपका रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट हो जाएगा। तो ये स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस है अप्लाई करने का। देखिए सीएचएसएल का नोटिफिकेशन आ गया है, हमें अपडेटेड जो पैटर्न है वो पता है, फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो गए हैं और सुपर कोचिंग जो है वो आपकी तैयारी के लिए जो है यूट्यूब पर क्लासेस भी शुरू कर दिया है। SSC CHSL का डेली फ्री क्लासेस चल रहा है यूट्यूब पर। अनन्या मैम जो है इंग्लिश की क्लास ले रही हैं, गौरव सर जो है करंट अफेयर्स की क्लास लेंगे, साइंस की class Radhika ma'am, Nitish sir math, Neha ma'am reasoning और दिव्या मैम जो है वो आपकी जीके और जीएस की क्लास लेंगे। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एक बार स्क्रीनशॉट में आपको जो है टाइमिंग भी दिख जाएगी। और देखिए यहाँ पर सुपर कोचिंग भी आपके साथ है और इसीलिए सुपर कोचिंग लेकर आया है SSC CHSL के लिए सुपर कोचिंग, जहां पर आपकी तैयारी सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपए में होगी सीएचएसएल की। पंद्रह सारा कोर्सेज, एक हजार सारा live classes, one hundred plus study notes और इलेवन हंड्रेड प्लस मॉक टेस्ट आपको मिलने वाले हैं। और इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक कीजिए। सीएचएसएल सुपर कोचिंग का पेज ओपन हो गया है। आपको देखिए यहाँ पर टू नाइनटी नाइन में छह महीने का सीएचएसएल का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, तो इससे बेहतर ऑफर आपको नहीं मिलेगा। अप्लाई कूपन पर जाइए, कूपन अप्लाई कीजिए, Anurag A N U R A G, Anurag coupon डालते ही आपको डिस्काउंट मिल गया। ये देखिए टू सिक्सटी नाइन में आपको यहाँ पर छह महीने का सीएचएसएल का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, तो इस ऑफर का लाभ उठाइए और अपने एग्जाम की अभी तैयारी शुरू कीजिए। गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, टू सिक्सटी नाइन में छह महीने तक सीएचएसएल की तैयारी करने का मौका मिल रहा है, तो इस अपॉर्चुनिटी, इस ऑफर को हाथ से नहीं जाने दीजिए। अभी सब्सक्राइब कीजिए, अभी सब्सक्रिप्शन लीजिए, अनुराग कूपन कोड लगाइए A N U R A G और अपने सीएचएसएल के एग्जाम को क्रैक करने की तरफ, सफलता की तरफ कदम बढ़ाइए। इसी के साथ इस वीडियो को हम शेयर यहाँ पर खत्म करेंगे। आप लोग शेयर करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि फॉर्म फिलअप का स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस हर स्टूडेंट तक पहुंचाना बहुत जरूरी है, क्योंकि छोटी सी गलती जो है वो आपके इंतजार को बढ़ा सकती है, क्योंकि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो सकता है। तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा और हम सेशन को खत्म करेंगे। आप लोग अपनी एग्जाम प्रिपरेशन अपडेट के लिए Testbook सुपर कोचिंग के साथ बने रहिए।